तो बाती बाग कि हमनी का बिहार में सरकारी नोकरी मिलल अब भागवान से भेट भोईले। एक दम बराबरे मना जाए। काहे से कि भागवान के मंदिर तो हरेक दू किलोमेटर पर चार गो मिल जाए। लेकिन नोकरी अगर 200 सीट निकल जाव तो 20 लाक लाइका आपन सर्टिफिकेट निकाल के लेटरिंग का डेवा में बर्ची। अरे मर्दे होसत काहे बाल लोगें। जेनरल बोगी मन अइखा बहिठा लोग कहीं। तो असली बाती बा कि हमाहु ए भागवान से भेट करे का परियास में बने। मतलब सरकारी नोकरी खोजा तनी। तो चली लोगों बतावा तनी कि अगर हमार सरकारी नोकरी हो जाई तो हमारा साथे का का होई। दुआरा पयगुआ केलाईने लग जाई तो हमारा पयगुआ केलाईने लग जाई तो कास सरकारी नोकरी हो जाई तो हाँ सरकारी नोकरी हो जाई हाँ सरकारी नोकरी वला लईकन के ब्याह ना होला निलामी होला मतलब बोली लाग ता कोई पांच लाख देके दुआर कुरता के महराज बियाह कली तो वही जो कोनों दस लाख देवे पता यारवा हाँ तो अब आगे इस सुनी लो कि अगर हमार सरकारी नोकरी लाग याई तो हम काम का करती हो शुट बूट लागा के हम अफिस में जईती आदी निभा बैठी के अब तो हनी ये बतावलो कि अइसन फाइदा कनों नोकरी में बार अभी में फाइदा तो हई बार ये करा खाती नोनोकरी खाती मरतानी बीना पईसा के कवनों ना काम करती भले दिन भर बैठी के आराम करती आघर भग के लोग घूस के पईसा खाई माने जितना ज्यादा उपरवार बा उतना ज्यादा ताहर नोकरी इजत दार बा ना ता बोस मतलब खातानी हो तो ये ही से कहतानी कि बीना पईसा के कवनों ना काम करती भले दिन भर बैठी के आराम करती स्धर भग के लोग घूस के पईसा खाईत कास सरकारी नोकरी हो जाई तो अब आगे इस सुन लोगान कि अगर हमार सरकारी नोकरी लाग जाई तो गाउं जवार में का सिचुएशन रही हो पूरा गउंआ के लोग हमार करी बाराई आई हे सुनी सुनी पटिदार जड़ी जाई हो तो हमनी क्या गाउं जवार में एगो कहावत बा कि मसुरी के दाल आपटिदार जेतने जडेला ओतने माजावे हमरे देखा देखी लोग लई का पढ़ाई खेत बेच बेच ओकरनो करी लागाई तव हो फेर घूस लेके खेत ली खावाईत तव हो फेर घूस लेके खेत ली खावाईत कास सरकारी नुकरी हो जाई कास सरकारी नुकरी हो जाई तो भाईया लोग जोन हमरा बुझायल हो उतना भावम लिखले रनी हो तो अगर अच्छा लाई